कैसे हो सब बढ़िया आज अपन स्टार्ट करने वाले हैं नीट दोहजार चोबीस के लिए अपना बायलोजी का स्लेवस जो है अपना स्टार्ट करने वाले हैं और यह समझ लो कि एक नई जर्णी अपन स्टार्ट करने वाले हैं तेक है डिटेल में सारी चीजे पढ़ेंगे ये जो lecture है Hindi medium के लिए है तिक है मानव जनन की अपन बात करेंगे दिखरा होगा आपको बोड में तो अपने मानव जनन को पढ़ेंगे डिटेल में इस lecture पढ़ेंगे पहला अपना पूरी साल आपको मोटिवेटेड रहना है और ठाईब को पूरी साल मोटिवेटेड रहना है और, आपको कोई रिष्टेदार आपको बोल रहा है कि तेरे से नहीं हो रहा है ठीक है अगर आपको कोई दोस्त बोल रहा है आपको कि तेरे बस की बात नहीं है तो अपने दिमाग में अपने आपको एक बात बोलो ठीक है कि जिस दिन आप सफल हो जाओगे उस दिन एक बात बोलोगी ठीक है क के कुछ देर की खामोसी है, फिर कानों में एक शोर आएगा, तुम्हारा तो सिर्फ वक्त है, हमारा दोर आएगा, तो आपका दोर आने वाला है, ठीक है, थोड़ा सा संगर्स आपको करना पड़ेगा, ठीक है, तो संगर्स करने के लिए तयार है, ये संगर्स कितना है, वही तो रोज आपको motivated रहना है, class में आना है ठीक है और अच्छे से पढ़ाई करनी है, अब अपन स्टार्ट करेंगे, अपना lecture स्टार्ट करेंगे और इसमें ज्यादा कुछ नहीं, बिस परीचे परीचे पढ़ने वाले हैं, दीरे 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 अपने स्टार्ट करेंगे, अगर आपको एकदम से every dose दे दूँगा, तो आप अगले दिन उसको संभाल ही नहीं पाओगे, तो दीरे दीरे आपकी dose बढ़ाई जाएगी, ठीक है, चलो, स्टार्ट करते हैं, मानव जनन, मानव जनन में सबसे पहली बात तो आपको पता, human reproduction के अंदर, ये बात सब को पता है, जो human reproduction है, जो मानव जनन है, जो मानव जो reproduce करता है, ठीक है, वो sexually करता है, ये बात सब को पता है, ठीक है, लेंगिक जनन होता है, ये तो पता है आपको, ठीक है, इसी को सकतो नहीं है कि भई, जो मानव जनन करता है, सक है किसी को, चलो दी, स्टार्ट करते हैं, चलो, मानव जो है वो क्या करता है लेंगिक जनन करता है कैसा करता है जी लेंगिक जनन करता है लेंगिक जनन करता है अब लेंगिक जनन करता है अब लेंगिक जनन करता है अब लेंगिक जनन का मतलब क्या जी लेंगिक जनन का मतलब क्या है मतलब क्या हुआ इसका कि भई इसमें गेमिट क जूरत पड़ेगी किसकी जूरत पड़ेगी गेमिट की युगमक की जूरत पड़ेगी युगमक किसका एक आएगा मेल से एक आएगा फिमेल से दोनों का मिलन कराएंगे तब ही तो बच्चा बनेगा ना तो भई इसमें किसकी जूरत पड़ेगी युगमक की जूरत पड़े यहां पर क्या है यहां पर दो चाहिए मदर फादर दो चाहिए ठीक है मानव के अंदर तो मदर फादर दो चाहिए ठीक है तो दोनों से क्या आएंगे गेमिट आएंगे ठीक है तो लेंगिक जनर होता है सबसे पहली बात तो यह हो गई दूसरी बात क्या है कि यह कैसे होता है जरायूज होते हैं अब जरायूज का मतलब क्या है जी जरायूज किसको बोलते है जो बच्चा पैदा करते हैं उनको बोलते हैं जरायूज और जो अंडे देते हैं उनको बोलते हैं अंडियूज ठीक है जो बच्चा पैदा करते हैं उनको क्या बोलते हैं, जरायूज बोलते हैं, और जो अंडा देते हैं, उनको क्या बोलते हैं, अंडियूज बोलते हैं, इंग्लिस में भी थोड़ा सा बता दूम आपको, जरायूज को इंग्लिस में बोलते हैं, जी वी वी पैरस, क्या बोलते हैं, वी वी पैरस, ठीक है, व वह भी पैरस बोलते हैं, यह चीज मैंने आपको बता दी, यह पहले चप्टर के अंदर यह चीज है, क्यों नहीं किया पहला चप्टर, क्योंकि ने हटा दिया है, तो अपन उन जिन चोर चप्टर हटाए गए हैं, उनको बाद में करेंगे हैं, तो अंडियूज जो जो अंड पैरी बात लेंगेगेगेगेगेगेगेगेगेगेगेगेगेगेगेगेगेगेगेगेगेगेगेगेगेगेगेगेगेगेगेगेगेगेगेगेगेगेगेगेगेगेगेगेगेगेगेगेगेगेगेगेगेगेगेगेगेगेगेगेगेगेगेगेगेगेगेगेगे हाँ चलो ठीक है अब मेल और फिमेल तो चाहिए मैंने एक सबत और काम में लिया था युगमक ठीक है यह युगमक क्या है यह युगमक क्या है मैंने कहा कि यह युगमक जो है एक युगमक आएगा कहा से मेल से आएगा एक आएगा फिमेल से और दो युगमक जब मिलेंगे तब क्या बनेगा जाइगोट बनेगा युगमनस बनेगा उसी से क्या बच्चा बनता है तो देखते है चलो जी यह लो जी भी देखते हैं मेल से क्या आएगा मेल से एक युगमक आएगा एक आएगा फिमेल से युगमक आएगा ठीक है दोनों को मिलाएंगे तब क्या मिल क्या बनेगा बच्चा बनेगा ठीक बात है अब आपने वर दिया भाई एक मेल से आएगा तो मेल की अंदर यह यूगमक बनाता को नहीं ठीक है उसकी प्रोसेस देखने पड़ेगी यह मैं समरी बता रहा हूं आपको जब परीशे पढ़ा नहीं रहा प्रिश्ची एसे रफ ठीक है अब पहले इस चेप्टर में करेंगे क्या अपन पहले यह इसका मेल का यूगमक बना लेंगे तो यह सारी चीजे अपन इस चेप्टर के अंदर पढ़ने वाले हैं ठीक है अब मां थोड़ी सी बात बता दू आपको कि बह इसे ठीक है लेंगिक जनन की बात मैं इंट्रोडक्शन आपको प्रीची दे दिया अब बात करेंगे लेंगिक अंग की बात कर लेते हैं ठीक है किसकी बात करेंगी लेंगिक अंग की जो बाते बोल रहा हूं ठीक है वो लिखते जाओ दोस्त नहीं नहीं नोटबुक नहीं नवेली नोटबुक आपने डाली होगी वो बाते सारी आप लिखते जाओ ठीक है लेंगिक अंग की बात कर लेते हैं लेंगिक अंग दो परकार की होते हैं ठीक है दो परकार की होते हैं एक होते हैं प्रात्मिक प्रात्मिक लेंगिक अंग और एक होते हैं द्वित्यक लेंगिक अंग ठीक है अब इस प्रात्मिक क्या होता है और इस द्वित्यक क्या होता है प्रात्मिक अंग कौन सा होता है testis version को क्या बोलते है male अगर आदमी की बात करूँ मैं male की बात करूँ तो उसके अंदर प्रात्मिक अंग कौन सा होगा version होगा English मैं बताऊँ तो testis होगा और female के अंदर कौन सा प्रात्मिक अंग होता है भई कौन सा होता है अंडा से इंगलिस में ओवरी बोलते है जिसको तो प्रात्मिक अंग कौन से होते है इसको मैं चोटा कर लो ना ताकि यह सही से लिखा जाए ना चलो ठीक है तो प्रात्मिक अंग दो होते है वही कौन कौन से होते है एक होता है आपका वर्षन वर्षन एक होता है आपका अंडाश्य, अंडाश्य, ठीक है, अब इनको प्राथ्मिक क्यों बोला है, प्राथ्मिक इसलिए बोला है, कि अगर ये नहीं है, तो फिर कुछ भी नहीं है, फिर बच्चा पैदा नहीं किल सकते हैं, ठीक है, अगर ये चीज नहीं है, प्राथ्मिक चीज यह नहीं है चलता लेकिन अगर फिरस चीदि यही नहीं है ना दोस्त प्राफ्मिक अंगी नहीं है ता वह सेन थे नहीं हो सकता थेका है तो प्राइटमिक अंग बहुत इंपोर्टेंट है क्यों इंपोर्टेंट रोइथ यहीतो युगमक बणता है यही क्या है युगमक बनाता और मैंने बताverted कि यूगमक दो यूगमक मिलते तब ही तो बच्चा होता है तो युद्मक बनाने के लिए आपके प्रास्मिक अंग जो है वो बहुत ही ज्यादा important है ठीक है अब प्रास्मिक अंग मने आपको बताया कि दो परकार की होते है प्रास्मिक अंग एक होता है क्या वर्षण और एक होता है अंडाशे ठीक है वर्षण किसके अंदर होता है वर्षण होता है दोस्त मेल के अंदर मेल के अंदर क्या होता है वर्षन होता है और फिमेल के अंदर क्या होता है अंडाशी होता है इंगलिस के नाम भी बता दूँ अंडाशी को इंगलिस में बोलते है ओवेरी ठीक है और वर्षन को इंगलिस में बोलते है टेस्टिस यहां तक बात क्लियर हो जानी चाहिए ठीक ह अब यह द्वित्य कंगों से है भई अब यह द्वित्य कंगों से है ठीक है अब जो बाकी के बच गए ना द्वित्य कंग ठीक है जो सायक नलिकाएं हो गई ठीक है और जो ऐसे से डक्ट हो सायक नलिकाएं हो गई और जो सायक गरंथियां हो गई ठीक है बहुत सारे गरंथि जो रास्था रहेगा जो नलिकाए रहेंगी वो क्या हैं द्वित्यक यह को डिटेल Scottish हैं ठीक है जोकष्टन गया हो इन ही जननांग हो गया यह सारे क्या द्वित्यक यह ठीक है चलो अ आगे चलते हैं एक ऐकी बात करेंगे पहले अपन डिटेल में पढ़ेंगे किसको वरशन को डिटेल में पढ़ेंगे फिर अपन ओवरी को डिटेल में पढ़ेंगे ठीक है टेस्टिस को डिटेल में पढ़ेंगे फिर क्या पढ़ेंगे अपन ओवरी को डिटेल में पढ़ेंगे तो पहले पढ़ लेते हैं इसको नर्जननतंतर को पढ़ लेते हैं इसको पढ़ेंगे नर्जननतंतर को पढ़ेंगे चलो जी यहां तक बात क्लिए रहना यह इंट्रोडक्ट्री पार्ड था अब बात करेंगे नर्जननतंतर की बात करेंगे ठीक जी नर जनन दंतर इस अब नर जनन दंतर के अंदर क्या क्या चीज पढ़ने वाले हैं एक बाद तो आपको अभी पता लग गई क्या लग गई कि इसके अंदर क्या होता है जी वर्षन होता है क्या होता है वर्षन होता है वर्षन होता है टेस्टिस होता है क्या है यह तो 6. साहयक . 2. नलिका हैं 1. और क्या होता है इसमें ? ओर पोलता हैँ ?dou भी लिखता जाओ साथ में , थीक है ? अगर किसी को हिंदे में धोड़ी सी दिक्कत आए , तो इंग्लіसमें देख सकती हम और क्या होता है , इसमें साहयक गरंतियां साहिक गरंतिया, असेसरी ग्लेंड्स और क्या होता है इसमें, बाईये जननांग इंग्लिज में अक्स्टर्ला जनेटेलिया तो ये सारी चीजे न, ये चार चीजे अपन जो है वो नर जनन तंतर के अंदर पढ़ने वाले हैं नर जनन तंतर के अंदर ये चार चीजे पढ़ लोगे ध्यान से सुनना, सारा कुछ दिमाग में बैठा दूँगा अभी बस ध्यान से सुनते जाओ, ठीक है, सबसे पहले पढ़ेंगे क्या वर्षन को पढ़ेंगे भई, ठीक है, वर्षन को पढ़ने वाले हैं, डिटेल में पढ़ने वाले हैं, वर्षन को डिटेल में पढ़ने वाले हैं, वर्षन क्या है, आप सब जानते हो, ठीक है, वल्गर तर क्या होता है सब जालते हो ठीक है टेस्टिस जो है ना टेस्टिस जो है ठीक है वह होता कहां पे है कहां पे होता है टेस्टिस टेस्टिस एक थेली के अंदर होता है ठीक है शरीर के अंदर नहीं होता शरीर के बहार एक थेली के अंदर टेस्टिस होते हैं टेस्टिस कितने होते जोड़ा कितने का होता है तो यह सरीरके अंदर होते हैं कि बहुते हैं बहार होते हैं तइस्टिस बहार होते हैं जिस को detto नहीं है खिकाई बताऊ वाहर होता के अंदर हैं तो भाहर ही होता है तेस्टिस का होते हैं बाहर होते हैं उस रिक बहार होते हैं निधुर कह हितरu के बाहर ठीक है एक एक थेली चेली लिख देता भी तो ठीक है थेली ठीक है थेली जैसी थेली जैसा जैसी सरंचना सरंचना लिख देता हूं स्रंचना में होते हैं और इस थेली का क्या नाम है जी इस्क्रोटम क्या बोलते हैं इसको इस्क्रोटम इस्क्रोटम ठीक है डाइगराम थोड़ा सा बनाके दिखा हूं आपको डाइगराम ये लो जी ऐसी एक थेली है ठीक है इसको क्या बोलते हैं इस्क्रोटम बोलते हैं जो सरीर के बाहर होती है नरजननतंतर पढ़ रहे हैं उसके अंदर का पढ़ रहे हैं वर्षन पढ़ रहे हैं वर्षन होता कहां पर है सरीर के बाहर एक थेली जैसे सरंचना होती है पाउच होता एक उसके अंदर वर्षन होते हैं वर्षन कितने होते हैं जी दो होते हैं पता लग की थेली है इसके अंदर दो थेलियां और भी है ठीक है इसके अंदर दो थेली जो है वो और भी है एक थेली ये है एक थेली ये है ठीक है चलो जी इतनी बात पता लग गई ठीक है इनको क्या बोलेंगे जी इनको बोलेंगे स्क्रोटल सेख बोलेंगे जो बाहर वाली जो थेल आपको जो दिखती है उसको क्या बोलते हैं स्क्रोटम बोलते हैं अब इस स्क्रोटम के अंदर क्या है दो थेलियां है अलग अलग दो थेली होती है उनको क्या बोलते हैं स्क्रोटल सेक बोलते हैं सेक वर्ड किसके रही उस होता है कोई भी थेला या थेली होती है उसको ही क्य बोलते हैं, saig bola जाता है, यहां तक बात clear है, अब in scrotal sotto sec, के अंदर क्या है, version होता है, ठीक है, इन scrotal seat, के अंदर क्या होता है, इनके अंदर वो, version होता है, तो मैं एक बात आपको बता दूँ और बहुत सारे रिलेट भी कर पाएंगे, आप दड़कों के लिए बोल रहा हूं, टिक है, वल्गरिटी के लिए निमत लाना, ठीक है, ट्राइगर करके देख सकते हो, कि यह दोनों जो वर्षन न, दोनों वर्षन को आप एक जगए नहीं कर पाती हो, चाहे, कैसे भी आप ट्राइगर के दे के अंदर हैं दोनों अलग-अलग इंटरचेंज हो सकते हैं ठीक है इस वाले को मैं इधर ले आओं इस वाले को मैं इधर ले आओं आपको ऐसा लग सकता है ठीक है क्योंकि बाहर तो एक थेली के अंदर है नहीं जी अंदर यह दोनों अलग-अलग थेली के अंदर हैं यह वर् क्लियर है ठीक है कि जो बाहर की बाहर की जो थेली है उसको स्क्रोटम बोलते हैं इस स्क्रोटम के अंदर दो थेलियां होते हैं जिसको स्क्रोटल सेक बोलते हैं और इसके अंदर क्या होते हैं टेस्टिस होते हैं क्या होते हैं वर्षन होते हैं बात ठीक है चलो जो अब देख यहां से क्या निकलेगा यहां से निकलेगा क्या इपीडिडाइमिस अधीवर्षन क्या निकलेगा जी अधीवर्षन ठीक है वह आगे बताओंगा क्या होता है अधीवर्षन ठीक है यह अधीवर्षन आ गया ठीक है जी आ गया जी अब अधीवर्षन क्या है फिर कहां झीए इचल ऑफिघ संगे अडिकिन का लिइचन ऑफ एगे ऐंगिट के अड़े बनाए यहां पर ये क्या है दोस्त ए अदी वर्षण गरा अगिधी वर्षण पर इसको एंग्लिस में इपने नहीं regular से बोलते है ठीक बात है, ठीक है, चलो, अब देखो, यह उपर जो जा रहा है, यह उपर कहा जाएगा, यह उपर जाएगा, पेट के अंदर जाएगा, ठीक है, यह जो जा रहे हैं, यह जो connection जा रहा है, यह पेट के अंदर जाता है, और पेट के अंदर जाता है, यह पर यह समझ लो, पेट के अंदर ऊपर जा रहा है तो कोई ना कोई खोल होगा कोई छेद कर दिया बिल्कुल कर दिया इस च्छेद को क्या बोलते हैं इसको बोलते हैं इंगवाइनल के नाल, क्या बोलते हैं, इंगवाइनल के नाल, इंगवाइनल के नाल का जाता है इसको, ठीक है, इतना समझ लो, इंगवाइनल के नाल, अब यह जो पिंक कलर के अंदर जो जा रही है, यह अकेली नहीं जाती, यह अकेली नहीं जाती, अंदर ऊपर पेट में यह अक है एक तो क्या हो गया आपका वास डेफरेंस हो गया ठीक है सुकर वाहिक हो गया और क्या हो गया इसके अंदर सुकर वाहिक नलिकाई होगी ठीक है एक तो सुकर वाहिक नलिकाई होगी और क्या होगे रख्तवाक नलिकाई होगी और क्या होगे नाउज होगी ठीक है और क्रीम क्रीमिस्टर मसल भोती है क्रिमिस्टर मसल लिकदूंगे हैं और क्रीमिस्टर मसल का जिसको बोलते है हं हिन्दी में शम्सान मसल सम्सान पेशी बोलते ठीक है तो यह समसान जो पेशी है इसका काम क्या है इसका काम क्या है आपने एक चीज़ नोटिस की होगी जब सरदी होती है जब सरदी होती है तब यह जो स्कुरोटम है यह बिल्कुल पेट के पास आ जाता है उपर की तरफ आ जाता है ठीक है और जब गर्मी होती है तो यह is scrotum , यह नीचे ठेली की तरह लटकने लग जाता है , लड़की इस पास से relate करेंग सोर्णां, चशिया से, अदिस सर्दी का time होता जब ठंड होती है , तब scrotum जो है , यह यह उपर की तरह आ जा जकिक Prix । पेट लेकर जाती है यह जो मसल है ना क्रीमेस्टर मसल यही लेकर जाती है इस थेली को ऊपर नीचे करने का काम किसका है इस थेली का काम है जी ठीक है तो इसके अंदर यह जो बंदल जा रहा है ना यह जो बंदल जा रहा है पेट के अंदर इन में से एक कौन सी मसल है समसान पेशी क्रिमस्टर मटसल्बी है ठीक है अब एक चीज और बताओं माँ आपको कि कि अगर आप ज complexities आपड़ जाते हो भी टक है इस जो बजन उठाते हैं ठीक है तो वो क्या करते हैं या पर बेल्ट बांदते हैं जिम के अंदर क्या है पेट पर बेल्ट बांदते हैं और उसके बाद में ही क्या है वो बजन उठाते हैं ठीक है अगर ऐसे आपने वजन उठा लिया अपनी समता से ज्यादा ठीक है अपनी ओका आफ्ट से ज़्यादे अगर बजन उठा लिया तो क्या होगा आपकी जो ऐंदर की जो आत्व बोलेगी मेरे बशकी बात नहीं है अप्की जो पेट के अंदर आपकी जो आँत है वो क्या के लिए इस च्छेद के थूव नीचे आजाएगी उसको क्या बोलते हैं इंगवाइन इंग्वाइनल हर्णिया बोलते हैं उसको चलो यहां तक ठीक है कोई दिक्कत नहीं चलो अब आगे अपन डिटेल में बात करेंगे किसकी टेस्टिस की बात कर लेते हैं डिटेल में ठीक है टेस्टिस पढ़ लेते हैं उसके बाद में यह जो सायक नलिकाएं सायक गरंतियां आपने नेक्स लेक्चर के अंदर पढ़ेंगे, टेस्टिस की बात कर लेते हैं, ध्यान से सुनना टेस्टिस को, यह मैंने टेस्टिस का आपको बाहर का जो चित्र है, बाहर की क्या क्या सिस्टम होता है, वो सारा बता दिया, अब अंदर क्या होता है, वो बता देता हूं, ठी चाहां से सुनना यह सबसे बाहर के लिए रहे टेस्टिस की जो टेस्टिस आपको दिखता है उसकी बात कर रहा हूं तो टेस्टिस के पहले मैं एक चीज और बता दू आपको टेस्टिस की लंबाई कितनी होती है लंबाई होती है इसकी चार से पांस सेंटिम दोसे थीन सेंटिमिटर इसकी चोड़ाई होती है शेप कैसा होता है इसका ौवल श्यप होता है ठीक है ओवल अंडा कार अंडा कार ठीक है तो ये नॉरमल बाते हो गई अब इस कीवन क्या किरते हैं, इसका structure देख लीता है, कैसा structure होता है ये सबसे बाहर की layer है, सबसे बाहर की बाहर की जो पड़त है, टेस्ट हिसको अंदर से दिखाऊंगा कैसा होता है ठीक है तो सबसे बार की बार की जो लेर होती है उसको क्या बोलते है उसको बोलते है ट्यूनिका वेजनलिस क्या कहा जाता है जी इसको कहा कहते है ट्यूनिका वेजनलिस ठीक है जी अब इसके अंदर एक और परत होती है इसके अंदर एक और परत हो टीक है, इसको क्या क्राएते हैं, ट्यूनिकायलबू जीनिया, ट्यूनिकायलबू जीनिया, अब इसके अंदर, टloud कमरे क्या होते हैं, घ्रास कमरे हote हैं, fifteen-and-one연연ль SI and five-land help, तो कमरे बना देते हैं जी, ये एक कमरा, ये दूसरा कमरा, तीसरा, छोथा, पांच वाद, छीक है, अपन सारे नहीं बना सकते क्योंकि, आप उनको तो देखना है, ठीक है, इनको क्या बोलते हैं जी, testicular lobule, ठीक है, क्या बोलते हैं इसको, testicular lobule, हिंदे में बता हूँगा, क् वर्षण पाली का वर्षण पाली का तो इसके अंदर टेस्टिस के अंदर एक वर्षण के अंदर एक वर्षण के अंदर कितने होते हैं धाई सो वर्षन पालिका होती है, कितनी होती है, धाई सो इसका नंबर भी लिख दू, मैं कितनी होती है, 250, धाई सो होती है, यहां तक बात clear है, ठीक है, चलो, अब इन कमरों के अंदर कोन रहता है, इन कमरों के अंदर क्या है, तीन लोग रहते हैं, कोन रहते है, इन कमरों के अंदर क्या है, तीन लोग रहते हैं, तीन लोग रहते हैं, जी, ठीक है, डाइगराम बना रहे हैं, पर सारा नहीं बना पाऊंगा, ठीक है, तो आप समझ जाना, इनके अंदर क्या है, एक से तीन लोग, ठीक है, एक से तीन लोग रहते हैं, यह आपर, यह लोग कौन है, यह स्याहिनी फैरस टुब्यूल थिक है शुक्र जनक न लिका इसके अंदर रहती है अब क्या होगा यहां से निकलेंगी कुछ पाइप तिक है यहां से क्या निकलेंगी कुछ पाइप निकलेंगी छोटी-छोटी क्या निकलेंगी pipe का दर change कर लू कुछ छोटी-छोटी pipe निकलेंगी ठीक है यहां से कहा निकलेंगी छोटी-छोटी pipe निकलेंगी यह चोटी चोटी पाइप निकलेंगे बहुत चोटी चोटी पाइप निकलेंगे और एक जगह एकठी हो जाएंगी यहां यह एक जगह आकर यह क्या हो जाएंगी इकठी हो जाएंगी और उसको क्या बोलेंगे यहां पर यह जो चोटी चोटी पाइपे हैं यह सारी की सारी का यहां पर आकर इकठी हो जाएंगी ऐसे क्या है यहां पर आकर क्या है यह इकठी हो जाएंगी दोस्त ठीक है इसको क्या बोलेंगे वर्षण जाल बोलेंगे ठीक है उजाल सा बना लेंगी इसको क्या बोलते हैं वर्षण जाल वर्षण जाल ठीक है दिक्कत आ रही है मैं बता है सबसे जो बाहर की बाहर की परत होती है क्या होती है उसके अंदर इस विचनली में बोलते हैं कने होते हैं टि सो होती है अभी-जी-टी है यह आप से थीन समयों फियरस ट्या प्राइबते हैं रहते हैं इन कमरों की निकलेंगी चोटी-चोटी-चोटी P trucks निकलेंगी इक पर जाएगाँ जाल साब बन जाएगा तो यहां पर बन गए जाल सा बन गया इसे जाल को या बोलते हैं वर्षन जाल बोलते हैं इंगलिस में क्या बोलते हैं इसको रैटे टेस्टिस को कहा जाता है यहां तक बात क्लियर है ठीक है चलो आगे चलते हैं राइगराम के ठीक है अब यह जो वर्षन जाल है ठीक है यह किसमें खुलता है यह पूरा जो जो है यह खुलता एक बड़ी पाइप के अंदर यह खु हिंदी में बताऊंगा वास एफरेंसिया इस बड़ी पाइप क्या बोलेंगे वास एफरेंसिया हिंदी में इसको बोलेंगे शुक्रवाही का क्या बोलेंगे जी शुक्रवाही का ठीक बात है अब यह जो शुक्रवाही का है यह जो बड़ी पाइप है यह किस में खुलेगी यह खुलेगी एक कोईल्ड पार्ट में, कोईल्ड पार्ट मतलब ऐसा एक कुंडलित भाग होगा, कुंडलित नलिका होगी एकदम से, तो दिखाऊ मापको कैसी होगी, ऐसे एकदम से कुंडलित होगी बिल्कुल, ठीक है, कोईल्ड पार्ट होगा, इसको क्या बोलेंगे, इपीडीडाइमिस ठीक बात है अब यह अधीवर्षन जो है इसके अंदर होते हैं तीन पार्ट ठीक है क्या होते हैं कोर्पस कैपट और कोड़ा ठीक है ना याद रखो तो भी कोई दिक्कत नहीं है अब इस अधीवर्षन के बाद में कौन सी पाइप आएगी जी इसके ठीक है इंगलीज में इसको बोलते है वास डेफरेंस वास डेफरेंस ठीक है जो कि मैंने आपको वास डेफरेंस यहां पर बताया था यह मैंने यहां पर आपको बताया था कि वास डेफरेंस जो है वो उपर पेट में जाता है ठीक है यहां तक बात क्लियर है ठीक है है जी ट्यूनिका विजनलिस ठीक है उसके बाद में जो अंदर की परत है उसको बोलते हैं ट्यूनिका एल्बू जीनिया ठीक है अब इसके अंदर होते हैं 200 कमरे नाम क्या है टेस्टिक्यूलर लोब्यूल या फिर वर्षन पालिका बोलते हैं और यह कितने होते हैं 200 होते हैं अब इन 200 कमरों के अंदर, एके कमरे के अंदर, एक से तीन, एक से तीन कौन रहते हैं, सुकर जनक नलिका रहती हैं, सेमाईनी फेरस टुबूल रहती है, अब यह एक से तीन हैं, यहां से क्या निकलेंगी, छोटी छोटी पाइप निकलेंगी, पाइप निकलेंगी, और वो ए नहीं जो चोटी-चोटी पाइपे हैं ये एक बड़े पाइप के अंदर खूलेंगी और ये बड़ा पाइप क्या है सुकर वाहिका क्या नाम है इसका सुकर वाहिका इंग्लिस में बोलते है वास एफरेंसिया ठीक है अब यह सुकरवाई का जो है यह खुलेगी एक कुंडलित पाइप के अंदर ठीक है जो एकदम से मलब आज़े टेडी मेडी ठीक है अज़ेसे वह पहले फोन चलता था ना एली फोन चलता था उसकी जो वायर थी वह जो कुं पाइप के अंदर उस पाइप का नाम क्या होगा सुकरवाई इंग्लिस में जिसको वास डेफरेंस कहा जाता है और यह उपर चला जाएगा तो मैंने आपको कि बताया कि क्या होती है कि प्रात्मिक जो अंग है वो क्या होता है प्रात्मिक लेंगिक अंग क्या होता है स्क्रोटम के अंदर क्यों रखा जाता है बार फेली के अंदर क्यों रखा जाता है क्यों नहीं इनको पेट के अंदर रख दिया पेट के अंदर क्यों नहीं रख दिया इनको बाहर रखने की जरुरत क्या पड़ी जरुरत ये पड़ी जरुरत ये पड़ी क्योंकि ठीक है क्य कि स्पम फॉर्मेशन के लिए सुक्राणू बनाने के लिए सुक्राणू बनाने के लिए सुक्राणू बनाने के लिए बनाने के लिए सरीर से सरीर के तापमान से दो से ढाई डिगरी सेल्सियस तापमान कमो होना चाई ये ये कमने तो को चलो ठीक है तो बार क्यों रखा जाता है क्योंकि सरीर का जो सुक्रानों जो है इस्पम बनाने के लिए सरीर का जितना तापमान उससे 2-2,5 degrees Celsius सरीर के तापमान से 2-2 degrees Celsius temperature वह कम होना चाहिए तब क्या सुक्रानों जो है वह सही से बन थाते हैं इसलिए जो है इसको बाहर एक थेली के अंदर रखा गया है इसको मैं लिख देता हूँ अलग से लिख देता हूँ ताकि नोट्स भी ठोड़ा से पर ऊपर हो जाएं न ऐक मिनट यह चीजे मैं एक मिनट जस्ट फे मिनट इसको यहां रख देता हूँ और यह बात किसकी है ? इसको इसको मैं ठीक है जलो ठीक है अब डाइगराम को मैं समभ वापस कर दूँ ठीक है ये टेस्टीस का डाइगराम बताएं मैंने सबसे बार की लिए क्या है ट्यूणिका वेजनलीश है उसके अंदर ट्यूणिका यल्बू जीनिया उसके अंदर धाईसो कमरे होते हैं, जिनको क्या बोलते हैं, तेस्टिकुलर लोबिूल बोलते हैं, फिर सुकर पालिका जिसको कहा जाता है, वर्षन पालिका उनको कहा जाता है, और इन वर्षन पालिका के अंदर क्या है, इन वर्षन पालिका जो है, इनके अंदर एक से तिन यह बात क्लियर है मतलब अपने क्या पढ़ लिया नर जननतंतर के अंदर अपने वर्षण की बात डिटेल में कर चुके है अब अपन को क्या पढ़ना है सायक नलीकाएं पढ़नी है अपन को सायक गरंथियां पढ़नी है और भाईये जननांग पढ़ना है और एक बात आपको बताऊं मैं ठीक है, अपन सायक नलिकाएं पढ़ चुके है कैसे काँ पढ़ी भई, काँ पढ़ी यहाँ पढ़ी अपन ने, यह जो है न आपकी सुकरवाही का यही तो क्या है, सायक नलिकाएं है तो यह भी अपन पढ़ चुके है बाकी की बातें जो है, आगी की जो बातें सायक जो गरंथियां और भाईये जो जननांग है, वो अपन करेंगे नेक्स लेक्चर के अंदर, इस लेक्चर में इतना बहुत है बाकी इस लेक्चर में इतना ही पढ़ेंगे वीडियो पसंद आये, तो लाइक कर देना चैनल को सब्सक्राइब किये हूँ बीना किये बीना देख रही हूँ तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना कोमेंट सेक्शन में मुझे सब के नाम दिखने चाहिए जो रियल लेम है, वो सब के नाम मुझे कोमेंट सेक्शन में दिखने चाहिए और आज तो मैं रोल लंबर देदूँगा आज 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 अब सब अपने अपने नाम लिखना ठीक है अटेंडेंस यही है आपकी और बाकी मिलते है नेक्स लेक्चर के अंदर तब तक के लिए पढ़ते रहो